Hello friends, welcome to all of you SP Shukla educate channel. मित्रों कैसे हैं? आशा करता हूं कि बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत ही अच्छे से चल रही होगी। जैसा कि आपको पता है, तत्सम एवं तद्भव से एक प्रश्न आपके एग्जाम में 100% आता है। कोई भी एग्जाम दे लीजिए, जहां पर हिंदी व्याकरण पूछा जाता है उसके अंतर्गत एक प्रश्न आपका फिक्स है। तो उन प्रश्नों में जैसा कि आप बहुत रटने का प्रयास करते हो लेकिन प्रश्न फिर भी गलत कर देते हो, उसी को देखते हुए SP Shukla educate परिवार ने ये अब की बार आपके लिए सोच लिया है कि जो तत्सम तद्भव का डर है उसे हम दूर करेंगे। एक चीज। दूसरी चीज मित्रों, उपसर्ग का trick मैंने आपको बताया था, लगभग 6 लाख बच्चे ने देखा है। इसके लिए आप सभी को मैं बधाई देना चाहता हूं। अभी वो बच्चे जिन्होंने वो पार्ट नहीं देखा है तो उससे देखिए उपसर्ग का trick, ऐसा trick आपको कहीं नहीं मिलने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले जैसा कि आपको दिख ही रहा है, इसमें तत्सम और तद्भव पर हम चर्चा करने वाले हैं, तत्सम एवं तद्भव। तो पहले यहां पर कुछ बातों पर चर्चा कर लें कि वर्णों के संयोग से बना स्वतंत्र सार्थक ध्वनि समूह जो भाषा की सार्थक इकाई वाक्य में प्रयुक्त होकर हमारे भावों को दर्शाता है। भाषा की सबसे छोटी लिखित इकाई वर्णों के संयोग से बनती है, शब्द कहलाता है। यानी कुल मिला के ये शब्द का ही पार्ट है। जब हमने शब्द पढ़ाया है वहां पे अच्छे से बताया है, नहीं बताया तो आगे भी मैं आपको बताऊंगा। अब देखिए, विभिन्न प्रकार के समूह जो होते हैं वही शब्द भंडार कहलाते हैं, स्रोत अथवा इतिहास के आधार पर। स्रोत अथवा, तो देखिए डायरेक्ट कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है, स्रोत अथवा इतिहास के आधार पर शब्दों का वर्गीकरण करिए। तो स्रोत अथवा इतिहास के आधार पर शब्दों के 5 वर्गीकरण किए जाते हैं: तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, देशज शब्द, विदेशज शब्द और द्विज शब्द। क्या क्या है? तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, देशज शब्द, विदेशज शब्द और द्विज शब्द, जैसा कि आपको दिख रहा है। अब इसमें सबसे पहले हम समझते हैं, क्योंकि हमने ये पार्ट में दिया है नाम चैप्टर का क्या दिया है, तत्सम एवं तद्भव। तो इसमें हम मेनली किस चैप्टर पर फोकस करेंगे? तत्सम एवं तद्भव पर ही फोकस करेंगे। तो थोड़ा सा ऊपर करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम यही समझते हैं, तत्सम एवं तद्भव पर ही समझते हैं, इनकी डेफिनेशंस क्या है, फिर इनके रूल्स पर आएंगे। तो देखिए, तत्सम शब्द किसे कहते हैं? इसका शाब्दिक अर्थ है उसके समान। जैसे यहां पर आप देखिए, यह तत् धन सम दो शब्दों से मिलकर बना है। संस्कृत के जो शब्द अपना रूप परिवर्तन किए बिना हिंदी में आ गए तत्सम शब्द कहलाते हैं। आजकल हमारी राष्ट्रभाषा में इनका प्रचलन बहुतायत से होने लगा है। जैसे अग्नि, चर्म, कर्ण, हस्त, कर्ण, हस्त, मस्तक, कंटक, सर्प, काष्ठ, अंगुष्ठ, धैर्य आदि। ये सभी क्या हैं आपके तत्सम शब्द हैं। यानी तत्सम का मतलब होता है तत् धन सम, यानी उसके समान। उसके समान यानी किसके समान? हमारी जो आदि जननी भाषा है संस्कृत, यानी संस्कृत के समान भाषा जो होती है उसी को तत्सम शब्द कहते हैं। आशा करता हूं कि आपने तत्सम समझ लिया होगा। अच्छा, फिर तद्भव देखिए, तद्भव शब्द में क्या होता है? वे शब्द जिनका मूल तो संस्कृत में है किंतु मध्ययुगीन भाषाओं में परिवर्तन परिवर्तित स्वरूप में प्रयुक्त होते हुए आज की हिंदी में भी प्रयुक्त होने लगे हैं, वे तद्भव शब्द कहलाते हैं। अर्थात संस्कृत के वे विकृत शब्द जो प्राकृत भाषा में प्रयुक्त होते हुए हिंदी तक आ गए तद्भव कहलाते हैं या तद्भव हैं। जैसे आग, चाम, कान, हाथ, माथा, कांटा, सांप आदि, ये सभी क्या हैं? तद्भव शब्द हैं। अब देखिए इनका trick का मतलब क्या होता है आपको बताना चाहूंगा। trick कहने का मीन्स यही होता है दोस्त, इनके जो नियम होते हैं गिने चुने नियम हैं, अगर उन नियमों पर अच्छे से हम परीक्षा के दृष्टि से पढ़ाई कर लें तो आपको वो सारे नियम बहुत अच्छे से जब पता हो जाएगा तो आपको वही लगेगा कि आपको trick पता हो गई है। तो चलिए इनके जो कुल मिला के जो है 7 नियम है। कुल मिला के कितने नियम है? 7 नियम है। उन सातों नियमों पर बहुत अच्छे से चर्चा करेंगे। आप पॉइंट टू पॉइंट नोट करते चलिएगा। इसका पीडीएफ भी आप हमारे टेलीग्राम चैनल SPSHUKLA EDUCATE से जुड़ करके प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए पहला नियम आप देखिए दिख रहा है, तत्सम शब्दों में ए की जगह ए जबकि तद्भव शब्दों में ई का प्रयोग करते हैं। देखिए अब इसका मतलब समझिए, मैं आपको बताना चाहूंगा। जब आप स्वरों का वर्गीकरण करते हैं, स्वरों में आपने देखा होगा, स्वरों में ये ए जो है, जहां पर ए आएगा वहां तक मोस्टली जो वर्ण होते हैं वो तत्सम होते हैं, और ए ना आकर के ई आता है तो ये क्या होता है आपका तद्भव होता है। जैसे उदाहरण देख लेते हैं, देखिए एक तरफ तत्सम दिया हुआ है, एक तरफ तद्भव दिया है। ऐसे परिवर्तन भी करने के लिए आपके एग्जाम में पूछा जाता है, तो उस पर भी हम चर्चा करेंगे। जैसे देखिए एला, एला क्या हो गया आपका तत्सम शब्द। इलायची, ई में क्या, इसमें क्या आया, ई आया। एकत्र क्या है, तत्सम शब्द। इकट्ठा देखिए ये क्या है, तद्भव शब्द। एक त्रिंशत ये क्या है आपका तत्सम है। 31 क्या हो गई आपकी तद्भव। एक चत्वारिंशत ये क्या है आपका तत्सम। 41 क्या हो गया तद्भव। 61 क्या है आपका तत्सम है। 61 क्या है आपका तद्भव। एक पंचशत तत्सम है। 51 क्या है आपका तद्भव। यानी पहले नियम में हमने ये देखा कि यदि मोस्टली आप वर्ड देखेंगे ए की मात्रा का प्रयोग करेंगे, यानी स्वरों में ए आएगा तो आपका तद्भव होगा और स्वरों में ई आएगी तो आपकी क्या होगी, वो तद्भव हो जाएगी। आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गई होगी। चलिए नियम नंबर 2 पर चलते हैं। नियम नंबर 2 थोड़ा सा आपके स्क्रीन पर आ चुका है, थोड़ा और ऊपर कर देते हैं आपको अच्छे से दिखे। देखिए नियम नंबर 2 क्या कह रहा है, तत्सम शब्दों के पीछे छा का प्रयोग करते हैं। बहुत ध्यान से पकड़िएगा, तत्सम शब्दों के पीछे छा, छा कौन सा छा, छत्री वाला छा, छा का प्रयोग करते हैं, जबकि तद्भव शब्दों के पीछे खा या से ये छतरी वाले छा का प्रयोग करते हैं। जैसे देखिए क्षुधा, क्षुधा, क्षुद्र छोटा, दक्ष दक्ष, क्षीर खीर। तो यहां से आपको देखिए चीजें दिख रही ना कि कैसे आप पकड़ेंगे। और भी देखिए बहुत सारे उदाहरण दिया हूं।
उन पर चर्चा करते हैं और लास्ट में हम प्रश्नों पर भी चर्चा करेंगे। 40 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे जो आपके आगामी एग्जामिनेशंस में उससे बाहर प्रश्न बनते ही नहीं हैं। अक्षर अक्षर, परीक्षा परीक्षा, अक्षवाट अखाड़ा, अंगरक्षक अंगरखा, अंगप्रोक्षक अंगप्रोछा या अंग ओछा भी कहा जाता है। अंगोछा जो हम तौलिया का प्रयोग करते हैं उसी को। अच्छत आखत, कुछ कोख, क्षेत्र खेत, छुर खुर, क्षेत्रित खेती, छार खार, क्षत्रिय क्षत्रिय, साक्षी साक्षी, अच्छी आंख। और उसके बाद थोड़ा सा ऊपर उठा देता हूं आपको, अच्छी आंख हो गया, आपको दिख रहा है दक्षिण दाहिना। एक सेकंड में दिखा देता हूं, यहां से आप देख लीजिए, नोट करते चलिए। दक्षिण दाहिना, मच्छिका मक्खी। तो आपको समझ में आ रहा है कि नहीं? मीन्स फिर से समझ जाइए, यदि इस छा से छतरी का प्रयोग किया जाएगा तो आप समझिएगा कि वो तत्सम होता है, और यदि खा का प्रयोग करें या फिर इस छतरी वाले छा का प्रयोग करें तो क्या होगा, वो तद्भव शब्द होगा। मेरे दोस्तों आशा करता हूं कि समझ में आ रहा होगा आप सभी को। आइए चलते हैं हम नियम नंबर 3 पर। नियम नंबर 3 क्या कह रहा है, तत्सम शब्दों में वा का प्रयोग करते हैं जबकि तद्भव शब्दों में बा का प्रयोग करते हैं। किसमें? तत्सम शब्द है तो उसमें वा का प्रयोग करेंगे, तद्भव शब्द है तो उसमें बा का प्रयोग करेंगे। जैसे वत्स, वत्स, अब इसका तद्भव देखेंगे, बछड़ा और बच्चा दोनों होता है। वृंतक बड़ा, वर्धन बढ़ना, वणिक बनिया, वर्षा बरसात, वक बगुला, वर यात्रा बारात, विवाह ब्याह, वानर बंदर, वर बर, द्विवेदी। द्विवेदी क्या होता है आपको पता है, ब्राह्मणों में एक जाति होती है द्विवेदी। द्विवेदी को क्या कहते हैं फ्रेंड्स? दुबे कहते हैं। द्विवेदी को क्या कहते हैं? दुबे कहते हैं। वृषभ, एक सेकेंड हिलो मत भैया, देखिए वृषभ, वृषभ का क्या होता है? बैल। अष्टानवति, अष्टानवति का मतलब 98 होता है। ये संस्कृत में जो टेट का एग्जाम होता है संस्कृत में डायरेक्टली पूछा जाता है तो वहां पे पूछा जाता है, इसलिए हमने जो इंपॉर्टेंट है उनको कलेक्शन में आपके रखा हुआ है। वर्तिका बत्ती, विक्रयण बिकना, भगनी बहन, वंध्या बांझ, वंश बास। अब देखिए वंश का बांस भी होता है और वंश का मतलब आप एक समझते भी हैं, कुल परंपरा में जो चली आ रही है वो भी वंश होती है आपकी, ठीक है। व्याघ्र बाघ, वाटिका बाड़ी, वार्ता बात, वारिद बादल, वाम बायां, वर्ष बरस, वंशी बांसुरी। मेरे मित्र जरा एक बार आप लोग कमेंट करके बताइए आपको अच्छे से समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है कि नहीं। मित्र एक एक पॉइंट टू पॉइंट आप चीजों को समझेंगे, पूरी हिंदी में इसी तरीके से आपको जो नियम हैं, जो गूढ़ तथ्य हैं, उन गूढ़ तथ्यों के साथ ही साथ आपको बता दूंगा। बाकी रेगुलर वे में मैं आपके बीच में सेवा प्रदान कर रहा हूं, बहुत ही डीप में, बहुत ही अच्छे तरीके से क्लासेस भी लेता हूं। तो आप जैसा कि जानते हैं, हमारे यहाँ इंडिविजुअल हिंदी की अगर आप बहुत विस्तृत रूप से तैयारी करना चाहते हैं किसी भी आगामी एग्जामिनेशंस के लिए, तो आप संस्थान से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। बहुत कम चार्जेज में आप पूरी कंप्लीट हिंदी पढ़ भी सकते हैं, प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो आइए नियम नंबर 4 पर चलते हैं। तत्सम शब्दों में सीटी वाले सा का प्रयोग होता है, जबकि तद्भव शब्दों में सरौता वाले सा का प्रयोग होता है। जैसे अंश अंश, अनशन अनशन, श्वास सांस, श्यामल सांवला, शकु सुआ सुआ, सुंड सूंड, श्वसुर, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार तो ये वर्तनी में पूछ लेता है। श्वसुर ससुर, दर्शन दर्शन, आदर्श दर्शन। आदर्श दिया हुआ है यहां पर, आदर्श ये सरौता वाला होना चाहिए, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है। श्वेत आरसी, ये गलत है, श्वेत ये दो दो गलत हो गए, यहां टाइपिंग का मिस्टेक है। श्वेत सफेद, आगे उठा देता हूं थोड़ा सा, देखिए। आइए इसका पीडीएफ भी आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा, वहां पर मैं अपडेट करके डाल दूंगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो देखिए ये दो ऊपर गलत थे, श्वेत ये हो गया, श्वेत सफेद, आकाश आकाश, आश्चर्य अचरज, अष्टाविंशत 28, अष्टाशीत 88, आशा आस, अशीति 80 को कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, सीटेट वाले बच्चे आपके संस्कृत में डायरेक्ट पूछ लिया अशीति को क्या कहते हैं, तो मेरे मित्र आपको पता होना चाहिए। आइए नियम नंबर 5 पर चलते हैं। नियम नंबर 5 आ गया है, क्या कह रहा है? तत्सम शब्दों में स्रा खटकोड़ वाले सा, वर्ण री की मात्रा एवं रा की मात्रा का प्रयोग करते हैं। स्रा खटकोड़ वाले सा वर्ण री, री जो होती है, री की मात्रा और रा की मात्रा का प्रयोग किया जाएगा तो तत्सम शब्द होते हैं, आप जान जाइए। जैसे अर्पण, देखिए यहां पर क्या हो रहा है, री की मात्रा का प्रयोग किया अर्पण, अर्पण, यहां क्या हो रहा है अर्पण। आशीष आशीष, श्रावण श्रावण, रात्रि रात, राजपुत्र राजपूत, श्रृंगार श्रृंगार, घृत घी, भारती भार्या भार्या, मृतिका मिट्टी, मृतिका मिट्टी होता है, घृणा घिन, दृष्टि दीठी, सुपुत्र सपूत, स्वाद सवाद, स्वामी साई, आषाढ़ आषाढ़, व्याघ्र बाघ, भ्रू भौं, नर्क नक्र नाक, भाद्रपद भादौ, गृध गीध, आम्र आम, अंगुष्ठ अंगूठा, अनारी अनाड़ी, आद्रक अदरक, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा हुआ है, आद्रक अदरक, अर्धपूरक अधूरा, अमृत अमी या अमी होता है। आशा करता हूं कि आप चीजों को बहुत अच्छे से समझ रहे हैं।
आइए नियम नंबर 6 पर चलते हैं, आपको लेके चलते हैं। नियम नंबर 6 बहुत ही प्यारा नियम है, बहुत ही ध्यान देने योग्य है, ये व्याकरण में भी ध्यान दिया जाता है। प्रायः अनुस्वार एवं विसर्ग का प्रयोग तत्सम में, जबकि इस चंद्रबिंदी का प्रयोग जो होता है तद्भव में। ये चंद्रबिंदी क्या है मित्र, इसको क्या कहते हैं? अनुनासिक। आपको पढ़ाया हुआ है वर्णमाला में, बहुत अच्छे से पढ़ाया है। वहां पर जब आपने देखा है नाक व मुख से वायु के निकलने पर वर्णों के प्रकार, स्वरों के प्रकार में आपको बताया था कि आपका एक होता है निरनुनासिक और दूसरा होता है अनुनासिक। निरनुनासिक का मतलब होता है मौखिक स्वर और अनुनासिक का मतलब वे स्वर जिनके प्रयोग से जो निरनुनासिक स्वर होते हैं उनकी मात्रा में परिवर्तन आ जाता है। मैंने आपको दिखाया है सांस और सांस में फर्क बता के, तो आपने पढ़ा भी होगा आशा करता हूं। तो देखिए क्या करा, जैसे गोधूम गेहूं, मुख मुंह, शमश्रु मूछ, ग्राम गांव, अश्रु आंसू, अच्छ आंख, अंत्र अतड़ी। तो आप ये देख रहे हैं ना, यहां पर क्या हो रहा है आपका, या तो मात्रा श्रु, श्रु की मात्रा, यहां पर छी की मात्रा, यहां पर अन्न, अन्न, ये आपका प्रयोग हो रहा है। यहां पर क्या हो रहा है आपका अनुनासिक का प्रयोग हो रहा है। ओके फ्रेंड्स, आइए नियम नंबर 7 पर चलते हैं। सातवां नियम, ये अंतिम नियम है, ठीक है। सात ही नियम में पूरी आपकी Tatsam Tadbhav कंप्लीट हो गई है। अब इसके बाहर से आपको पढ़ने की जरूरत नहीं। अब आप क्वेश्चंस करिएगा, आप देखिएगा आपको चीजें बहुत आसानी से समझ में आएंगी। प्रायः तत्सम शब्दों में अणा का प्रयोग होता है, जबकि तद्भव शब्दों में ना का प्रयोग होता है। अणा और ना तो आप जानते हैं ना, ये अणा है और ये क्या है, ना है। प्रायः ये जहां यूज किया जाता है ये क्या होता है, तत्सम शब्द होता है, जबकि ना जहां प्रयोग किया जाता है वो क्या होता है, तद्भव होता है। आइए कुछ उदाहरण देखते हैं, जैसे अणी अनी, अलवण अलोना, अर्पण अर्पण, अलक्षण अलक्षण, कोण कोना, कृषक किसान, कर्ण कान, कर्ण कान, गणना गिनना, गर्भिणी गभिनी, गृहिणी घरनी, घरनी होना चाहिए, क्या होगा, गृहिणी घरनी। थोड़ा सा ऊपर करता हूं, एक एक पॉइंट को आप नोट करते चलिएगा। ओके, थोड़ा सा और ऊपर कर देते हैं जी। हाँ, तो देखिए, अग्रहायण अगहन, अंगड़ आंगना, कृष्ण कान्ह, कंकड़ कंगन, कृष्ण घृषण घिसना, नखहरण नहना नहना, निर्वहण निभाना, घृणा घिन, त्रिगुण तिगुना। और इसके बाद देखिए नीचे आपको दिख रहा है त्रीणे तीन, तरणी तरनी, दक्षिण दाहिना। तो ये हमने दिखाया आपको कि जहां पर आड़ा होता है, क्या होता है फ्रेंड्स? जहां पर अणा होता है, चीजों को बहुत अच्छे से गौर से समझिएगा। मैंने आपको बताया लास्ट पॉइंट कि जहां पर अणा का प्रयोग किया जाता है ये सभी तत्सम होता है। क्या होता है? तत्सम होता है। और जहां पर ना का प्रयोग किया जाता है फ्रेंड्स वो क्या होता है? तद्भव होता है। क्या होता है? तद्भव। तो तत्सम और तद्भव आपको अच्छे से समझ में भी आ गया होगा। जरूर आप कमेंट करके बताइएगा। हम आपके लिए 40 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। जो प्रश्न आपको दिख रहे हैं इन एक एक प्रश्नों पर बहुत विधिवत चर्चा करेंगे और आपको बताएंगे कि कैसे प्रश्नों को देखा जाता है। फिर आप जिंदगी में कभी भी क्वेश्चंस गलत नहीं करेंगे। इन सभी 40 प्रश्नों को हम बहुत जल्द आपके बीच में लाएंगे। ओके फ्रेंड्स, वीडियो को पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा ये मेथड हमारा पढ़ाने का, ये स्टाइल पढ़ने का आपका कैसे लग रहा है, इस तरीके से ये सेशन आपका कैसे लग रहा है, आपको समझ में आ रही कि नहीं, चीजें अच्छे से क्लियर हैं या नहीं, इन सब के लिए आपको कमेंट करना है। आप अपना प्यार दीजिएगा 100% आपके लिए हिंदी के वो चैप्टर्स जो टफ हैं थोड़े से, उनका ट्रिक मैं आपके बीच में इसी तरीके से जरूर पेश करूंगा। Okay friends, all.